महाराज की। बोलिए परम संत शिरोमणि Guru Ravidas Ji महाराज की। सर्वप्रथम एक ऐसे रहबर, एक ऐसे संत जिन्होंने इस दुनिया में साढ़े छह सौ साल पहले समता, समानता, बंधुता और भाईचारे के आंदोलन की शुरुआत कर एक देश और दुनिया में एक ऐसा प्रबुद्ध, एक ऐसा प्रचंड, एक समानता के लिए एक ऐसा स्तंभ स्थापित किया जिसको संविधान में यह भी कहा जाता है कि अब रानी के पेट से राजा पैदा नहीं होगा, अब मजदूर किसान का बेटा भी राजा बन सकता है। ऐसी विचारधारा को जन्म देने वाले और पूरी दुनिया में शिरोमणि की उपाधि से नवाजे गए परम संत शिरोमणि Guru Ravidas Ji महाराज जी के चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए और उनकी विचारधारा को पूरी दुनिया में, पूरे देश में आगे बढ़ाने वाले सदगुरु समनदास जी के चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए और यहाँ पर गद्दी पर आसीन आचार्य कौरपाल जी महाराज जी के चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए और मंच पर उपस्थित सभी हमारे संत और महापुरुष, आप सभी के चरणों में मैं एक छोटा सा सिपाही और छोटा सा सेवक होने के उद्देश्य से आपके चरणों में बार-बार सर झुकाकर यह संकल्प लेते हुए कि आपकी विचारधारा को आपके सम्मान के लिए लड़ा जाएगा। और हमारे साथ में चलकर आए हमारे प्रदेश के अध्यक्ष भाई सुवम थंबड़ जी, संरक्षक भाई एडवोकेट करम सिंह जी और हरियाणा की आन, हरियाणा की बान, हरियाणा की शान हमारे भाई ईशु भाई, सम्मानित साथियों, baba saheb डॉक्टर ambedkar और मान्यवर साहब काशीराम ये कहा करते थे कि bahujan samaj के लोगों, जिस दिन हम manuwadi विचारधारा से हटकर हमारा bahujan samaj संतों महापुरुषों के नाम से इकट्ठा होने लगेगा, दीपू भाई, प्रिंस भाई, राहुल भाई, सबका सम्मान करते हुए जितने भी हमारे साथ में साथी आए हैं सबका सम्मान। मेरी माताओं बहनों, आज जिस प्रकार से आज संतों और महापुरुषों के जिन्होंने हमें रोटी, कपड़ा और मकान और शिक्षा का अधिकार दिया, उन संतों महापुरुषों के दरबार में हम उनका गुणगान, उनकी विचारधारा को अगर आगे बढ़ाने के लिए उपस्थित हुए हैं तो bahujan samaj के लोगों, baba saheb डॉक्टर ambedkar ये कहते थे कि जिस दिन मेरा bahujan samaj संतों महापुरुषों की विचारधारा को आगे बढ़ाने लगेगा, जिस दिन संत Guru Ravidas Ji महाराज जी के विचारधारा को ये पूरी दुनिया के अंदर जन जन तक पहुंचाकर ये आगे बढ़ाएगा, तो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन होगा। इनको कोई शासक बनने से नहीं रोक सकता। ये सतगुरु रविदास जी के महाराज जी का इस देश के अंदर राज आएगा। और कैसा राज आएगा माताओं बहनों, मैं भाइयों बहनों आपको बताना चाहता हूं, जिस राज की परिकल्पना सतगुरु रविदास जी महाराज जी ने साढ़े छह सौ साल पहले की, वो कहते थे कि हम बेगमपुरा राज चाहते हैं। कैसा बेगमपुरा राज? जब इस देश और दुनिया के अंदर बड़े-बड़े राजाओं ने, बड़े-बड़े तानाशाहों ने, उन्होंने सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक गद्दियों पर कुंडली मारकर बैठे थे। मजदूर का बच्चा कितनी भी मेहनत करे उसकी कोई औकात नहीं होती थी, और राजा का बेटा कुछ भी न करे वो महान होता था। लेकिन सतगुरु रविदास जी इस दुनिया में आए, उन्हें कहा कि कर्म ही पूजा है, जाति से कोई नीच नहीं है, जो कर्म करेगा वो आगे बढ़ेगा। इस देश के अंदर एक मजदूर किसान का बेटा भी डीएम, सीएम और पीएम बन सकता है। उस विचारधारा को परम पूजनीय baba saheb डॉक्टर ambedkar ने सन 1950 में संविधान लिखकर उस विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम किया। तो माता बहनों, अगर हम इस समाज का उत्थान चाहते हैं, अगर हम इस देश में सतगुरु रविदास जी महाराज बेगमपुरा का राज चाहते हैं, तो माता बहनों मैं आपके सर चरणों में शीश झुकाकर आपसे प्रार्थना करता हूं, क्योंकि बेटा हूं आपका, भाई हूं, मैं प्रार्थना इसलिए करना चाहता हूं कि आज तक हमारा bahujan samaj इसलिए शासक नहीं बन पाया कि वो manuwadi रास्तों पर चलकर जितना भी धन कमाता है वो उन manuwadi गल्लों में डालने का काम करता है। लेकिन आज मुझे बड़े फक्र हो रहा है और अपनी माता बहनों को देखकर मेरा सीना चौड़ा हो रहा है कि अब मेरी माता बहनों को कोई गुमराह नहीं कर पाएगा। अब ये सतगुरु रविदास जी महाराज जी के दरबारों में बैठना सीख गई हैं। अब ये baba saheb डॉक्टर ambedkar को इन्होंने पढ़ लिया है और अब तुम्हें माताओं बहनों कोई डीएम, सीएम और पीएम बनने से कोई नहीं रोक सकता है। इसलिए मैं ये चाहता हूं कि आप लोग इस विचारधारा को जो सतगुरु रविदास जी चाहते थे, Guru Ravidas Ji ने बड़े-बड़े राजाओं को, बड़े-बड़े, बड़े-बड़े पूंजीपतियों को, जब इस देश के अंदर तानाशाही थी, जब इस देश के अंदर कट्टरवाद था, जब इस देश के अंदर छुआछूत थी, dalit को अछूत कहा जाता था, dalit कितना भी संघर्ष करे, वो कितना भी पढ़ा लिखा हो, जैसे baba saheb डॉक्टर ambedkar से पढ़ा लिखा व्यक्ति आजादी के बाद कोई नहीं था, लेकिन baba saheb को अछूत कहा गया। जिस व्यक्ति को स्कूल के बाहर बैठने नहीं दिया जाता था, जिस व्यक्ति को क्लास में नहीं बैठने दिया जाता था, उन्होंने Guru Ravidas Ji की विचारधारा को आगे बढ़ाकर देश का दस्तूर लिखने का काम किया, देश का संविधान लिखने का काम किया। और जो राजा जो तानाशाही दिखाते थे उनका ऐसा इलाज किया। और baba saheb ने कहा कि ऐ मेरे bahujan samaj के लोगों, मैं तुम्हारे लिए ऐसी व्यवस्था करके जा रहा हूं। सदगुरु Ravidas जी फूले साहब ambedkar की विचारधारा को इस संविधान में, इस देश में प्रचंड रूप से आगे बढ़ाकर जा रहा हूं। आज के बाद रानी के पेट से राजा पैदा नहीं होगा, मजदूर किसान का बेटा भी राजा बन सकता है। इसलिए आज हमारे समाज में डीएम भी हैं, सीएम भी हैं, पीएम भी हैं। bahujan samaj के लोगों, अगर हम इस, इस परिवार की उन्नति चाहते हैं, इस bahujan samaj का शासक चाहते हैं, तो मुझे कहते हुए बड़ा फक्र हो रहा है कि जितने भी हमारे संत मंच पर बैठे हैं, जितने जिन्होंने Guru Ravidas Ji की विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम किया, तो मैं एक सेवक होने के उद्देश्य से मैं आपसे संकल्प लेता हूं, आपके चरणों में फिर से शीश झुकाकर ये मैं आश्वासन देता हूं कि आपकी विचारधारा को हम ईमानदारी से आगे बढ़ाने का काम करेंगे। एक सेवक के रूप में मैं पूरी मंडली को और सभी आयोजक कर-, कार्यकर्ताओं को और आचार्य कौरपाल जी को मैं उनके चरणों में भी सर झुकाकर यह आश्वासन देना चाहता हूं कि जब भी कोई आदेश आपका होगा, जब भी आप हमारी कोई ड्यूटी एक सेवक के रूप में लगाएंगे, आपका बेटा, आपका भाई भीम आर्मी jay bheem संगठन उस पर खरा उतरने का काम करेगा। jay bheem, जय भारत। और हमारे जिलाध्यक्ष काजल भाई, उनका भी बहुत बहुत सम्मान, धन्यवाद।